असलाम लेकुम एवरीवान वेलकम बैक टू माई चानल आज आप लोग की लेकर आई हूँ एमी एमी गाजर का हलवा आज हम गाजर का हलवा बनाएंगे विताउट ग्राइंडर विताउट ग्रेटर बहुत विक और आसानी से इसको बना की खा सकते हैं जबी भी आपके घर महमान आये इसको बहुत जल्दी बना सकते हैं चलिए बनाना शुरू करेंगे इसके लिए मैंने हाफ किलो गाजर लिया है इसको पील करके अच्छी से वाश करकी छोटी छोटी पीसेस में कट कर लिया है देखिए ऐसे क्यूब्स में कट करना है बहुत क्विक एंड एजी इसको बना के खा सकते हैं आप चाहे तो राउंड शेप में भी कट कर सकते हैं अब इक प्रेशर कुकर को हम गरम कर लेंगे इसमें डालेंगे वन टेस्पून घी घी गरम होने के बाद इसमें डालें गाजर के पीसेस इसको मिक्स करते हुए थोड़ी देर हम घी में भून लेंगे इससे हलबा बहुत टेस्टी बनेगा पांच मिनिट इसको मिक्स करते हुए पका लेंगे आप इसमें एड करेंगे छोटी सी ग्लास दूद दूद भी आ गया है इसके अंदर मिक्स कर लें इसका लिट कवर करें सीटी लगए तीन सीटी आये तक इसको पका लेंगे तीन सीटी में देखिए गाजर अच्छे से पक चुके ही ये आज़ानी से श्मैश हो सकते हैं इसको आप श्मैश करते हुए पका लेंगे थोड़ी देर थोड़ी देर पकने के बाद आड़ करेंगे एक कप शुगर शुगर भी आ गया है इसको मिक्स करते हुए चम्मत से स्मैश करते हुए थोड़ी देर पका लेंगे विताउट ग्रेटर विताउट ग्राइंडर कितना अच्छा गजर का हलवा बन रहा है इसमें आड़ करेंगे तीन कुटी हुई इलाची थोड़ी से पिस्ता और मिलान सेड ड्रै फ्रूट्स आप अपने हिसाब से आड़ करेंगे फाइनल इसी में आड़ करेंगे वन टेबल स्पून घी खलवा ड्रै होई तक हम पका लेंगे देखिए आल्मोस ड्रै हो चुका है इसको आफ कर लें गर्मा गरम साव कर लेंगे एम्मी एम्मी गाजर का हलवा बनके रेडी है देखिए आप भी कितनी आसान इसे इसको बना के खा सकते ही विटाउट ग्रेटर विटाउट ग्राइंडर इस तरीके से आप भी जरूर बनाए अपने फैमिली के साथ एंजॉय करिए आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ जब तक के लिए दोगों में याद रहिए अल्ला आफेस